हेलो एवरिवान, वेलकम टो माई सैनल स्कूल लेसन, आज आम परहेंगे साइन्स का सेप्टर वान, नुट्रेशन इन प्लांस, चलिए देखते हैं क्या है सेप्टर में? आपने क्लास 6 में फूड के बारे में बरा है, फूड चो होते हैं वो living organism के लिए बहुत जादा important होते हैं, फूड में कुछ component होते हैं जैसे protein, fats, vitamins, minerals, यह सब फूड का component है और जो food का component होता है उसे nutrients कहा जाता है जो हमारे body के लिए बहुत ज़्यादा important होते है तो अगर आपको question पुझा जाता है कि what is nutrients तो क्या बताऊगे the component that present in food such as protein, fats, vitamins and minerals are called nutrients ना भी living organisms होते हैं सारे living organisms के लिए food बहुत ज़्यादा important होते हैं लेकिन सिर्फ plant ही है पैर बदा ही है जो अपना food खुद से बना सकते हैं लेकिन animals या फिर human beings वो खुद से अपना food नहीं बना पाते हैं वो food के लिए या तो plants पे dependent होते हैं या तो animals पे dependent होते हैं सो humans और animals क्या करते हैं डिरेक्ली और इंडिरेक्ली डिपेंडेंट होते हैं प्लांट्स पर अपना food खुद से बनाते हैं water, carbon dioxide और mineral यूज करके और food बनाने के लिए plant को सो raw materials आए वो अपनी सर्वेंटिंग्स में ही present होते हैं raw material का मतलब होता है कुछ बनाने से पहले जिन चीजों के हमें जरुरत होते हैं उसको raw material का हाज़ात है तो plant जब अपना food बनाते हैं तब उसको जो raw material आए वो उसके आसपास की present होता है sleeping organism के लिए क्यों important होता है, body building के लिए important होता है, body के growth के लिए important होता है अगर किसी बज़र से body का कोई part damage हो जाते है incident में या फिर cut होके तो फिर उस part को repair करने के लिए पहले जैसे बनाने के लिए nutrients की ज़रुत होते हैं उसके इलाबा भी nutrients हमारी body को energy provide करते हैं जिसके वज़से हमारा जितना भी life processes होते हैं वो सब fulfill होते है life processes जैसे dietization है हम खाना हजम करते है respiration है हम सास लेते है यह फिर expiration है हम जितना waste product होते हैं body में वो सब हम निकल देते हैं यह सब जो life processes है इन life process के लिए जो energy सही होता है वो सब energy भी nutrients से ही आते है nutrition is the mode of taking food by an organism and its utilization by the body nutrition क्या है सब कोई organism food लेते है और body उस food को utilize करते है तब उसको nutrition कहाँ जाता है अगर कोई organism अपना food खुद से बनाते है कुछ simple substances को use करे तब उसको autotrophic कहाँ जाता है So what is autotrophic? The mode of nutrition in which organism make food themselves from simple substances Auto का मतलब होता है self मतलब खुद से और trophic का मतलब होता है nourishment जब खुद से नरिश करते हैं खुद से nutrition बनाते हैं तब उसको autotrophic कहाँ जाता है Therefore plants are called autotrophs Plants को क्यो autotrophs कहाँ जाता है? Plants अपने surrounding से low material लेके अपना food खुद से बनाते हैं Self nourishment करते हैं इसलिए plant को autotrophs कहाँ जाता है So elements होते हैं या most of other organisms होते हैं वो जो अपना food है वो plants से लेते हैं इसलिए इसको heterotrophs कहाँ जाता है Heteros का मतलब होता है आदर Trophs का मतलब एके हिन होता है नारिश में जब कोई आदर नारिश करते हैं food और वो food हम लेते हैं तब उसको कहाँ जाता है heterotrophs अभी जो है अपकी मन में बहुत ज़र सवाल उट रहे होंगे कि यह जो food factories होते हैं plant का वो कहाँ पे होते हैं? Plant की all parts में food बनता है या भी कुछ certain parts में ही बनते हैं Plants अपने आसपास अपने surrounding से raw material कैसे लेते हैं? कैसे उप्टेन करते हैं? और यह जो raw material plants अपने surrounding से लेते हैं? वो फिक कैसे उस food factories तब ट्रांसपोर्ट करते हैं? यह सब सवाल आपकी मन में उट रहा होगा Photosynthesis, food making process in plants अभी हम photosynthesis के बारे में परेंगे Plants कैसे अपना food बनाते हैं? उस बारे में So plant का food factories होते हैं वो lips में होते हैं इसलिए आसपास का raw materials plant लेते हैं वो सारा lips में पहुँशना बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं Soil में वो water और minerals होते हैं वो plants का root होते हैं जो जमीन के निसे होते हैं वो root water और minerals को absorb करते हैं और उसके बाद water और minerals को leaves तब ट्रांसपोर्ट कर देते हैं और plant जो carbon dioxide absorb करते हैं एक्मोस्पेर से वो absorb होता है Plant की leaves में क्या होते हैं? चोटा चोटा pores होते हैं चेथ होते हैं उस pores में से plant carbon dioxide absorb करते हैं सारे जो pores से वो gut cell से servented होता है gut cell से covered होता है और ऐसे pores को कहा जाता है stomata Plants के leaves में जो सेथ होते हैं सोटा सोटा जिसके जरिए plants carbon dioxide absorb करते हैं उसको क्या कहा जाता है stomata क्या है गार्सेल हम जाते हैं कि स्टोमाटा की सर्वेंडिंग में रहते हैं रहके क्या करते हैं जो ट्रांस्पोर्टेशन का रेठे वो regulate करते हैं तक कि कम ज्यादा ना हो वो कैसे करते हैं opening और closing दा स्टोमाटा वो इस्टोमाटा को open करते हैं जब carbon dioxide absorb करना होता है और absorption होने के बाद फिर उसको close कर देते हैं और यह opening और closing होता है by sensing its shape इसका जो shape है सेल का shape को sense करके यह opening और closing करते हैं समझ में आगया गार्सेल क्या है अभी हम सेल्स के बारे में पढ़ते हैं सब हम कोई buildings देखते हैं तो वो buildings बहुत सरा bricks से बनता है सिमिलरली living organisms का जो body होते हैं वो body भी कुछ चीजों से बनते हैं जैसे कि जो building blocks से जो main चीज़ से वो है cell cell क्या है एक tiny unit cell और cells ऐसे हम naked eyes से नहीं देख सकते हैं उसके लिए microscope सही होता है cell microscopic होता है कुस खुस organisms होते हैं जिसमें से एक ही cell होते हैं उसको unit cellular organisms कहाजाता है जिस आपने पहले भी बढ़ा होगा unit cellular organism के बारे में सो जो cell होता है सेल के surrounding में boundary होता है उस boundary को cell membrane कहा जाता है जैसे ये cell है u sea sow curling में ये ॉ light ka-lar का एक boundary दिख रहा है इसे कहा जाता है cell memory और जो center में एक round दिख रहा है इस round को कहा जाता है nucleus और nucleus के सारों तरफ जो सीस होता है एक jelly type substance होते है उस jelly like substance को कहा जाता है cytoplasm so plant का जो roots होते है वो soil से water और minerals जो है वो absorb करते है और उसके बाद उसको transport करते है leaves तक यह leaves तक कैसे पहुचते है by vessels अब यह vessels क्या है vessels एक pipe की तरफ कुछ है जो क्या होता है plants के almost all the parts like root, stem और branches, leaves इन सब में रहते हैं और यह क्या करते हैं continuous path form करते हैं through the plant और इसके जरिये जो nutrients होता है वो leaf तक पहुच जाते हैं क्यूंकि leaves जो है वो food factory है यह सारा ingredients leaves में पहुचना बहुत जरूरी होता है और leaves में पहुच आने के लिए जो सीस health करते हैं उसे कहा जाता है vessels जो plants का transport system में materials जो plants में transport होते हैं उस पारे में आप chapter relevant में details में परपाऊगे plants की leaves में green color का pigment होता है जिसे chlorophyll कहा जाता है यह leaves को sunlight absorb करने में help करते हैं जब plant carbon dioxide और water से अपना food prepare करते हैं तब sunlight उसमें help करते हैं ऐसी लिए जो food preparation होते है plant में वो sunlight की presence में होते हैं और इस process को कहा जाता है photosynthesis photo का मतलब होता है light और synthesis का मतलब होता है to prepare मतलब जब कोई सीजे sunlight के presence में prepare होता है तब उसको photosynthesis कहा जाता है यह जो photosynthesis processes को complete करने के लिए जड़री होता है chlorophyll sunlight, carbon dioxide और water की यह एक आर्थ का unique processes जिसमें leaves solar energy को capture करते हैं और plant में ऐसे food store करके रखते हैं so sun क्या हो गया ultimate source of energy for all living organism सारे जो living organism होते है आर्थ में उसका ultimate source of energy है sun so अब आप imagine करो अगर यह photosynthesis process नहीं होता तो आर्थ में living organism का life कैसा होता अगर photosynthesis नहीं होगा तो कोई खाना ही नहीं बनेगा food ही नहीं बनेगा so जो living organism होते है वो directly और indirectly अपनी survival के लिए जो food की ज़रोत होते है उसके लिए depend करते है जो plant food बनाया होता है उसके उपर food के इलाबा यह सब photosynthesis process से यह oxygen भी release करते हैं photosynthesis process की दरान oxygen रिलीज होता है जो living organism के लिए बहुत ज़्यादा important होता है photosynthesis के absence में आर्थ में living organism का life impossible होगा क्योंकि oxygen भी release नहीं होगा और food भी release नहीं होगा दोनों living organism के लिए बहुत ज़्यादा important होता है photosynthesis process की दरान जो chlorophyll वाला leaves होते है वो sunlight के presence ने carbon dioxide और water यूज़ करके carbohydrate वेपियार करते हैं carbohydrates क्या है nutrients है एक food का component है और इस process को can be represented in an equation आपने class 6 में food के बारे में अपरा है food जो होते है वो living organism के लिए बहुत ज़्यादा important होते है food में कुछ component होते है जैसे protein, fats, vitamins, minerals यह सब food का component है और जो food का component होता है उसे nutrients कहा जाता है जो हमारे body के लिए बहुत ज़्यादा important होते है तो अगर आपको question पुछा जाता है कि what is nutrients तो क्या बताऊगे the component that present in food such as protein, fats, vitamins and minerals are called nutrients ना भी living organisms होते हैं सारे living organisms के लिए food पहुत ज़्यादा important होते हैं लेकिन से plant ही है पैर पोधा ही है जो अपना food खुद से बना सकते हैं लेकिन animals याफिर human beings वो खुद से अपना food नहीं बना पाते हैं वो food के लिए या तो plants पे dependent होते हैं या तो animals पे dependent होते हैं यूमेंस और इनिमेल क्या करते हैं डिरेक्ली और इंडिरेक्ली डिपेंडेंट होते हैं plants पर order of nutrition in plants plants एक ही organism है और ये organism है जो अपना food खुद से बनाते हैं water, carbon dioxide और mineral यूज़ करके और food बनाने के लिए plant को जो raw material सही है वो अपनी serventings में ही present होते हैं raw material का मतलब होता है कि उस बनाने से पहले जिन सीचों की हमें जरुरत होते हैं इसको raw material का आज़ाता है तो plant जब अपना food बनाते हैं तो उसको raw material सही है वो उसके आसपासी present होता है photosynthesis process में oxygen release होते हैं जो plant के leaves में stars होते हैं stars की presence ये indicate करते हैं की photosynthesis process और कर हुआ है stars की एक टाइब का carbohydrate होते हैं if you like my video please subscribe my channel